पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पौधों से सामान्य रेशे प्राप्त किए जा सकते हैं, केवल एक के अतिरिक्त, वह है। यानी घुमाकर प्रश्न पूछा गया है। प्रश्न में पूछा गया है कि इनमें से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिससे सामान्य रेशा प्राप्त नहीं किया जा सकता है। तो इसमें आंसर सही होगा बी, लाइकोपर्सिकन एस्कुलेंटम से सामान्य रेशा प्राप्त नहीं किया जा सकता है। लाइकोपर्सिकन एस्कुलेंटम यानी टमाटर, और टमाटर सोलेनेसी कुल का पौधा है, इससे सामान्य रेशे प्राप्त नहीं किए जा सकते हैं। जबकि जो अन्य विकल्प दिए गए हैं इन सभी से सामान्य रेशे प्राप्त किए जा सकते हैं और उन रेशों से डोरियां, रस्सियां आदि बनाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इफेड्रा से प्राप्त होने वाले एल्कलाइड एफेड्रीन का उपयोग किस रोग के उपचार में होता है? जो इफेड्रा है इससे एल्कलाइड एफेड्रीन प्राप्त होता है, इसका उपयोग किस रोग के उपचार में किया जाता है? पेचिश, दस्त, आस्थमा, कालरा। आंसर सही होगा इसमें सी, आस्थमा के उपचार में किया जाता है। आपको बता दें जो एफेड्रा है यह एक अनावृत बीजी पौधा है, यानी जिम्नोस्पर्म प्लांट है, और इससे एक महत्वपूर्ण एल्कलाइड प्राप्त किया जाता है, उसका नाम है एफेड्रीन, और इसका उपयोग आस्थमा के उपचार में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दालचीनी होता है। दालचीनी, आंसर सही होगा इसमें पहला, लॉरेसी कुल के एक पौधे की छाल होती है दालचीनी। आपको बता दें कि इसकी छाल मसाले की तरह प्रयोग होती है और इसके पौधे मुख्यतः भारत, चीन और दक्षिण पूर्वी एशिया में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हींग प्राप्त होता है जड़ों से, पत्तियों से, फलों से, बीजों से। हींग किससे प्राप्त होता है? आंसर सही होगा पहला, जड़ों से हींग प्राप्त होता है, यानी रूट्स से प्राप्त किया जाता है। आपको बता दें कि हींग फेरुला की कई प्रजातियों की जड़ों से सूखे लेटेक्स के रूप में प्राप्त किया जाता है। इससे सूखे लेटेक्स के रूप में, और इसके पाचक गुण के कारण यह भोजन को पचाने में सहायक होता है। जो हींग है ये भोजन को पचाता है और यह उदरशूल, अजीर्ण, दांत दर्द, जुकाम, खांसी आदि में भी लाभकारी होता है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, निम्नलिखित किस पौधे से जूट प्राप्त होता है? तो इनमें से कौन सा ऐसा पौधा है जिससे जूट प्राप्त किया जाता है? आंसर सही होगा पहला, कोरकोरस। कोरकोरस पौधे से जूट प्राप्त किया जाता है। आपको बता दें कि यह मालवेसी कुल का द्विबीजपत्री पौधा है, मालवेसी कुल का है और द्विबीजपत्री पौधा है। इसके रेशे बोरे, तिरपाल, टाट, रस्सियां, निम्न कोट के कपड़े तथा कागज बनाने में काम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स होने का कारण है।
एड्स होने का कारण क्या है? टी फोर लिम्फोसाइट्स की कमी, उच्च रक्तचाप, राइबोफ्लेविन की कमी, जीवाणु संक्रमण। तो सभी लोग जानते होंगे deficiency of T four lymphocytes, यानी टी फोर लिम्फोसाइट की कमी इसका कारण होगा। पहला वाला ऑप्शन सही होगा। आपको बता दें कि एच आई वी एक विषाणु है। कौन सा विषाणु? रेट्रोवायरस है, रेट्रो विषाणु है, जो शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली पर आक्रमण करता है, हमारी प्रतिरक्षा तंत्र को नष्ट करता है। और प्रतिरक्षा तंत्र में भाग कौन सी कोशिकाएं लेती हैं? टी फोर लिम्फोसाइट कोशिकाएं। इनकी कमी होने लगती है, जिससे हमारा शरीर कमजोर होता जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? एड्स कहा जाता है। यदि आप लोग एड्स के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल से वीडियो जाकर के देख सकते हैं, अपलोडेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एच आई वी की उपस्थिति की जांच के लिए प्रयुक्त होता है? यानी आपके शरीर में एच आई वी है, इसके लिए कौन सी जांच उपयुक्त है या प्रयुक्त होती है? आंसर सही होगा इसमें बी, एलिसा परीक्षण। एलिसा परीक्षण यानी कि एच आई वी की उपस्थिति की जांच के लिए प्रयुक्त होने वाले परीक्षण का नाम एलिसा है। और एलिसा का पूरा नाम अगर पूछ लिया जाए तो एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे होता है इसका पूरा नाम। और एलिसा एक प्रकार की जांच तकनीक है जिसमें एंटीबॉडी और रंग में परिवर्तन के द्वारा किसी पदार्थ की उपस्थिति का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विषाणु जनित रोग नहीं है? इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो विषाणु जनित रोग के अंतर्गत नहीं आता है? यानी which of the following is not a viral disease, नहीं लिखा हुआ, ये ध्यान देंगे। आंसर सही होगा पहला सिट्रस कैंकर। क्यों? क्योंकि सिट्रस कैंकर बैक्टीरियल डिसीज है, जीवाणु जनित रोग होता है। ये नींबू प्रजाति के अधिकांशतः पौधों जैसे नींबू है, संतरा है आदि में सिट्रस कैंकर नामक रोग हो जाता है और यह जीवाणुओं के द्वारा होता है, इसलिए बैक्टीरियल डिसीज हो गया। जबकि इसमें पूछा गया था प्रश्न में कि निम्नलिखित में से कौन विषाणु जनित रोग नहीं है, तो यही नहीं, क्योंकि ये बैक्टीरिया के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे महिला मेंडल कहा जाता है? महिला मेंडल, लेडी मेंडल किसे कहते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। Who is called lady Mendel? Answer सही होगा पहला बारबरा मैक्लिंटक। बारबरा मैक्लिंटक को कहा जाता है। आपको बता दें कि इन्होंने जो बारबरा मैक्लिंटक हैं, इनको वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। क्यों? क्योंकि आनुवांशिकी में महत्वपूर्ण योगदान इन्होंने दिया और इसीलिए इनकी तुलना ग्रेगर जॉन मेंडल से की जाती है। आपको बताते चलें कि बारबरा ने अर्थात महिला मेंडल ने मक्के में एसीडीएस सिस्टम को खोजा था। एसी फॉर उत्प्रेरक या एक्टिवेटर होता है और डीएस फॉर डिसोसिएशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किन पौधों में स्पैडिक्स बहुत से स्पेद से घिरे रहते हैं?
ऐसा कौन सा पौधा है जिनमें स्पैडिक्स बहुत से स्पेथ के द्वारा घिरा रहता है? आंसर सही होगा इसमें बी, मक्का। आपने देखा होगा मक्के पर बहुत सारे हरे हरे से पत्ते चढ़े रहते हैं, पत्ते जैसे उनको स्पेथ कहा जाता है। और इस तरह से केले के फूल में आपने देखा होगा तो उसमें भी ऐसा ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसाहारी पादपों के ट्रैपों में होता है। मांसाहारी पादपों के ट्रैपों में पूछा गया, आंसर सही होगा बी, पाचक एंजाइम होता है। मांसाहारी पौधे यानी कीट भक्षी पौधे आप इनको कह सकते हैं, मांसाहारी या कीट भक्षी। तो मांसाहारी पादप कहाँ पर उगते हैं? जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी होती है, यानी नाइट्रोजन की कमी वाले स्थानों पर ये उगते हैं। और ये पादप नाइट्रोजन की प्राप्ति कीटों से करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वातावरणीय प्रदूषक प्रदूषण जैविक आवर्धन की समस्या उत्पन्न करता है? ऐसा कौन सा वातावरणीय प्रदूषण जैविक आवर्धन की समस्या को उत्पन्न करता है? आंसर सही होगा बी, एच जी कवकनाशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलीदार पौधों की जड़ों के आसपास नाइट्रेट की उपस्थिति। आंसर सही होगा इसमें पहला, गांठ निर्माण को बढ़ाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन साधारणतया वायु प्रदूषक नहीं है? वायु प्रदूषक नहीं है। आंसर सही होगा इसमें पहला, CO2 साधारणतया वायु प्रदूषक नहीं है। आपको बता दें कि हरे पौधे प्रकाश की उपस्थिति में वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 लेते हैं और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा ऑक्सीजन गैस निष्कासित करते हैं। इससे वातावरण में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन बना रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टैडपोल से थायराइड ग्रंथि को निकाल देने पर यह, अगर टैडपोल से थायराइड ग्रंथि को निकाल दिया जाए तो क्या होगा? आंसर सही होगा बी, जीवन पर्यंत टैडपोल रहेगा। थायराइड ग्रंथि से थायराक्सिन हार्मोन स्रावित होता है, ये हम सभी लोग जानते हैं, और यह हार्मोन टैडपोल के रूपांतरण के लिए आवश्यक होता है, यानी वो उसका रूप का अंतर यानी वो बदलाव उसमें आए, इसके लिए यह हार्मोन आवश्यक होता है। और थायराइड को अगर निकाल देंगे आप तो थायराक्सिन हार्मोन नहीं निकलेगा, बाधित होगा, जिससे जीवन पर्यंत वो टैडपोल ही बना रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, दो स्तरीय गैस्ट्रुला पाया जाता है। दो स्तरीय गैस्ट्रुला पाया जाता है। आंसर सही होगा पहला, एम्फीऑक्सिस में। आपको बता दें कि एम्फीऑक्सिस सिफेलोकार्डेटा उपसंघ का प्राणी है। एम्फीऑक्सिस सिफेलोकार्डेटा उपसंघ का प्राणी है और इसमें दो स्तरीय यानी टू लेयर गैस्ट्रुला पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पक्षी भारतवर्ष से बाहर घोंसला बनाता है? भारतवर्ष के बाहर घोंसला बनाता है। Which of these birds build its nest outside India?
आंसर सही होगा इसमें खंजन चिड़िया और पहला वाला भी शुतुरमुर्ग भी, यानी शुतुरमुर्ग अफ्रीका में पाया जाने वाला उड़न रहित पक्षी होता है और यह पक्षी की सबसे बड़ी प्रजाति है और इसके अंडे सबसे बड़े होते हैं। इनकी जो मादा होती है अपने अंडे प्रायः सामुदायिक घोंसले में देती है, जबकि जो खंजन चिड़िया है प्रवासी पक्षी है जो प्रायः जाड़े के मौसम में भारत में आती है। तो इस क्वेश्चन के आंसर में मेरे हिसाब से खंजन चिड़िया सबसे ज्यादा सही उत्तर है। आप लोग बताएंगे कि शुतुरमुर्ग भी इसमें आएगा कि नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन के बनने के लिए मूलतया क्या आवश्यक होता है? उच्च तापमान, प्रकाश की कमी, सूखी धरती, उच्च वर्षा। What is the basic requirement for forest formation? Answer सही होगा इसमें डी, उच्च वर्षा यानी हाई रेनफॉल। वर्षा की मात्रा और तापमान जलवायु के दो प्रमुख तत्व हैं जो प्राकृतिक वनस्पति पर प्रभाव डालते हैं और इसमें तापमान की अपेक्षा वर्षा की मात्रा का अधिक प्रभाव पड़ता है। अधिक वर्षा वाले भागों में सदाबहारी चौड़ी पत्ती वाले वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीयक वृद्धि निम्न किस पौधे में पाई जाती है? Secondary growth is found in which of the following plants? Answer सही होगा इसमें डी, उपर्युक्त सभी में द्वितीयक वृद्धि या सेकेंडरी ग्रोथ पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोरोफोर पाया जाता है। सोरोफोर किस में पाया जाता है? आंसर सही होगा पहला मार्सिलिया में। और सोरोफोर है क्या? तो मार्सिलिया में सोरोफोर स्पोरोकार्प से उत्पन्न एक संरचना होती है और इससे स्पोर उत्पन्न करने वाले सोराई जुड़े होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अपमार्जक पौधा कहा जाता है? किसे अपमार्जक पौधा कहते हैं? आंसर सही होगा सी, पालीपोडियम बुल्गेरी। पालीपोडियम बुल्गेरी को अपमार्जक पौधा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक कीट भक्षी पौधा है? कीट भक्षी पौधा कौन सा है? आंसर सही होगा बी, ड्रोसेरा कीट भक्षी पौधा होता है जो कीटों का भक्षण करता है और ये आवृत बीजी पौधा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनाक्सी श्वसन की क्रिया सर्वप्रथम किसके द्वारा दर्शाई गई? अनाक्सी श्वसन की क्रिया ऑप्शन सही होगा इसमें बी, कॉस्टिचेव, कॉस्टिचेव के द्वारा दर्शाई गई थी। अनाक्सी श्वसन शब्द वैज्ञानिक कॉस्टिचेव ने के द्वारा सन 1902 में दिया गया था और अनाक्सी श्वसन की क्रिया ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है।